हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं संध्या, स्वागत है आपका shail ki rasoi में। आज हम बनाने वाले हैं फ्रेंड्स एक नई recipe, तो वीडियो अंत तक जरूर देखिएगा। I hope आपको जरूर पसंद आएगा। और अगर आज की recipe पसंद आए फ्रेंड्स तो वीडियो को जरूर लाइक कर दीजिएगा और जो फ्रेंड्स चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो चलिए फिर बनाना स्टार्ट करते हैं।
आज हम बनाने वाले हैं फ्रेंड्स प्रेशर कुकर में dhokla. प्रेशर कुकर में dhokla बहुत ही आसान तरीके से बन जाती है। इसमें आपको ना हाथों से फेंटने की झंझट, ना दही की ज़रूरत, बिना दही के और बिना हाथों से फेंटे आप एकदम अच्छे से बना सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। यहाँ मैंने लिए हैं दो कटोरी बेसन। तो दो कटोरी बेसन में बहुत बड़े साइज़ का dhokla जो है वो बनकर तैयार हो जाता है। आप बनने के बाद देख लीजिएगा तो आपको अंदाज हो जाएगा कि आपको कितना बड़ा बनाना है। तो दो कटोरी मैंने बेसन लिया है। अगर ज़्यादा बड़ा बनाना होगा तो कटोरी मतलब आप बड़ी साइज़ का ले लीजिएगा या फिर आप दो कटोरी की जगह चार कटोरी कर लीजिएगा। तो एक मिक्सी जार लिया मैंने और यहाँ मैंने दोनों कटोरी का बेसन जो है इसमें डाल दिया। तो आज हम मिक्सी जार में ही फेंटेंगे, हाथ से फेंटने की हमें कोई ज़रूरत नहीं है। अब यहाँ दो हरी मिर्च डाल देंगे। तो पहले बेसन डाला दोनों कटोरी का, दो हरी मिर्च डाला। इसके बाद मैं आपको दिखाती जाऊंगी कि इसमें हमें क्या-क्या डालना है। मैं यहाँ दही यूज नहीं कर रही हूँ, जो दही नहीं खाते उनके लिए यह dhokla बहुत अच्छा है। अदरक लिया है मैंने कद्दूकस करके, तो कद्दूकस करके अदरक डालेंगे ना तो अदरक बहुत अच्छे से पीस जाती है, नहीं तो खड़ा डाल देंगे ना तो कई बार खड़े खड़े रह जाते हैं इसमें, इसलिए मैंने कद्दूकस करके लिया है। आप चाहें तो चाकू से छोटा-छोटा कट कर लीजिएगा। थोड़ा सा डालेंगे इसमें हम तेल, रिफाइन का तेल डालना है, सरसों का तेल नहीं। आधी चम्मच मतलब छोटी चम्मच से नींबू का रस डालेंगे। तो यहाँ दही के जगह नींबू का रस मैं यूज कर रही हूँ। आधी चम्मच हम इसमें चीनी डालेंगे, आधी चम्मच हम इसमें नमक डालेंगे। तो इतना मतलब हमें डालना है। तो नमक डाल दिया, चीनी डाल दिया, हरी मिर्च डाल दिया, तेल डाल दिया और नींबू का रस डाल दिया। तो आपको स्टार्टिंग में इतनी सारी चीज़ें डालनी है। आधी चम्मच हल्दी पाउडर डाल देंगे। अब हम दो कटोरी बेसन के लिए एक कटोरी यहाँ पानी ऐड करेंगे। तो स्टार्टिंग में बस एक कटोरी पानी हमें डालना है। अब इसे हम अच्छे से पीस लेंगे। तो मैंने इसे अच्छे से पीस लिया, ये देखिए। तो आप पीसेंगे ना तो इस तरह से, ये देखिए पीसने के बाद इस तरह से आपको दिखाई देगा। अब इसे हम क्या करेंगे, एक बर्तन में निकाल लेंगे और इसके बाद हम इसे चेक कर लेंगे कि इसमें पानी हमें और ऐड करना है या नहीं करना है। तो स्टार्टिंग में आप एक कटोरी ही पानी डालिएगा, नहीं तो फिर क्या है कि पतला हो जाएगा। तो जार में जो लगा है उसे भी हम अच्छे से निकाल लेंगे। तो यह dhokla बहुत ही झटपट तरीके से बनकर तैयार हो जाता है, खाने में बहुत टेस्टी लगता है फ्रेंड्स। आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा।
प्रेशर कुकर में बहुत जल्दी से पंद्रह मिनट में ये dhokla बनकर तैयार हो जाता है। इसमें ज़्यादा कुछ सामान भी नहीं लगता, कम सामान में ये बनकर तैयार हो जाता है। तो ये देखिए, ये इतना पतला है अभी, तो इसमें थोड़ा सा हम पानी ऐड और करेंगे, आधी कटोरी से भी कम, मतलब स्टार्टिंग में एक कटोरी और थोड़ा सा पानी इसमें हम ऐड करेंगे, इससे ज़्यादा हमें इसमें पानी नहीं डालना है। तो ये देखिए, एकदम गाढ़ा रखेंगे ना तो आपका जो dhokla है वो स्पंजी नहीं बनेगा, मुलायम नहीं बनेगा। तो थोड़ा सा पानी मैंने जार में डाला और इसे भी हम डाल देंगे। तो एक कटोरी से थोड़ा सा ज़्यादा बस आपको पानी ऐड करना है दो कटोरी बेसन के लिए, इससे ज़्यादा पानी मत डालिएगा। तो ये देखिए, इसे अच्छे से ऐसे हम फेंट लेंगे। तो आपके पास जो कुकर हो आप उसमें ये देख लीजिएगा कि कौन सा बर्तन जो है वो कुकर के अंदर सेट हो रहा है। तो मेरे पास पाँच लीटर वाला कुकर है तो मैं आज उसी में बनाने वाली हूँ। अगर छोटा कुकर है तो उसमें फिर छोटे साइज़ का आपको मतलब बर्तन डालना पड़ेगा। तो पहले आप कोई भी बर्तन उसमें डाल के चेक कर लीजिएगा। तो ये देखिए, ये मेरे पास केक टीन है। इसके जगह आप कोई भी बड़े साइज़ का कटोरा जो होता है ना, कटोरा बोलते हैं वो, या फिर जो भी आपके पास हो आप उसे ले सकते हैं। अब इसमें क्या करेंगे ना कि चारों तरफ अच्छे से हम ऐसे तेल लगा देंगे, रिफाइन का तेल लगाना है तो चारों तरफ पहले अच्छे से लगा दीजिएगा। इसके बाद नीचे यहाँ मैं एल्युमिनियम फॉइल पेपर लगाऊंगी, आपके पास बटर पेपर हो तो वो लगा दीजिएगा, दोनों मतलब अच्छा काम करता है। तो एल्युमिनियम फॉइल पेपर मेरे पास में है तो मैं उसे लगा रही हूँ। और जो ये एल्युमिनियम पेपर है ना, ये सस्ता आता है, ज़्यादा महंगा नहीं आता, तो आप आराम से ले सकते हैं। एक रोल ना काफ़ी दिन चलता है, मतलब आप अगर एक रोल ले लेंगे तो अगर आपको कुछ कुछ बनाना है तो बहुत दिन चल जाता है। तो ये देखिए, इसे मैंने ऐसे गोल साइज में कट कर लिया है। अब इसे हम नीचे ऐसे सेट कर देंगे और उसके ऊपर भी जो एल्युमिनियम पेपर है ना उसके ऊपर भी थोड़ा सा हम तेल लगा देंगे। तो ऐसे नीचे हमें एकदम अच्छे से ऐसे लगा देना है। तो इससे ना बहुत अच्छे से जो dhokla है एकदम निकल जाता है, आसानी से निकल जाता है, ज़रा भी नहीं चिपकता। तो थोड़ा सा तेल इसके ऊपर मैं और लगा दे रही हूँ, ये देखिए। तो इतने बड़े साइज़ का जो ये मेरा केक टीन है ना, ये पाँच लीटर वाला कुकर में अच्छे से सेट हो जाता है। अगर तीन लीटर वाला कुकर है तो उसमें आपको थोड़ा छोटा बर्तन डालना पड़ेगा। अब एक पैकेट यहाँ इनो लिया है और पूरा इनो हमें डाल देना है, एक पैकेट का मतलब पूरा डालना है। और इसे हम ऐसे फेंट लेंगे। आप देखेंगे कि ये एकदम फूल के दुगना हो जाएगा। तो जैसे चम्मच ना एक ही राउंड में घुमाइएगा, जैसे मैं घुमा रही हूँ ना तो बस ऐसे ही घुमाइएगा। तो ये देखिए हमारा जो बेसन का बैटर है वो फूलने लगा एकदम से। जैसे आप डालेंगे तो ये एकदम से फूलने लगेगा, एकदम हल्का सा हो जाएगा। तो इससे क्या होता है ना कि इनो आप डालेंगे तो एकदम मतलब स्पंजी आपका जो dhokla है वो बनकर तैयार होगा। तो ये देखिए एकदम फूल गया हमारा जो बेसन का बैटर है।
एकदम फूल के ऊपर मतलब आ गया। तो अब हमें क्या करना है कि जल्दी फटाफट से इसे हमें केक टिन में डाल के और जल्दी से हमें डालना है। उधर मैंने कुकर में पानी डाल के चढ़ा दिया है ताकि पानी जो है गर्म होता रहे। तो ये देखिए एकदम फूल गया, एकदम हल्का हो गया। जैसे आप चलाएंगे तो आपको खुद पता चल जाएगा, एकदम हल्का हल्का सा लगेगा। अब क्या करेंगे, जल्दी से केक टिन में डालेंगे और फिर हम कुकर में इसे ट्रांसफ़र कर देंगे। तो पूरा मैं इसे डाल दे रही हूँ और 15 से 20 मिनट के अंदर पकने में 15 मिनट लगता है dhokla को, और बाकी इधर जो आपको तैयारी में 5-10 मिनट लगेगा, बाकी टाइम नहीं लगता, एकदम जल्दी से बनकर तैयार हो जाता है। इसे आप ऐसे भी खा लें, हरी चटनी के साथ खाएं, सॉस के साथ खाएं, आप किसी के साथ भी खाएं, बहुत अच्छा लगता है खाने में। आप टिफ़िन में भी बना के बच्चों को दे सकते हैं। तो पूरा अच्छे से हम डाल देंगे। अब इसमें हमें कुछ भी डालने की ज़रूरत नहीं है, तो पूरा अच्छे से डाल देंगे। और ये जो केक टीन है ना, एकदम ऊपर से, मतलब आप देखेंगे जब ये dhokla बनेगा ना तो एकदम ऊपर से आ जाएगा पकने के बाद में। अब इसे चलिए हम क्या करेंगे कि पानी मैंने कुकर के अंदर डाला है, अब देख लेते हैं पानी। ये देखिए पानी एकदम गर्म हो गया है। तो इसके अंदर एक स्टैंड डाल देंगे। तो अगर आपके पास स्टैंड ना हो तो कोई कटोरी रख दीजिएगा और कटोरी के ऊपर फिर जो बेसन वाला जो बर्तन रहेगा ना उसके ऊपर फिर आप रख दीजिएगा। तो मेरे पास एक रिंग जैसा है, उसे मैं रख देती हूँ पानी के अंदर। ये देखिए, तो ऐसे रख देंगे पानी के अंदर। तो आप क्या करें, अगर आपके पास ये ना हो तो आप ना कटोरी रख दीजिएगा, कटोरी के ऊपर फिर आप उस बर्तन को रख दीजिएगा। तो पानी काफ़ी गर्म है तो हमें सावधानी से इसे उसके ऊपर, उस रिंग के ऊपर ऐसे रख देना है। और क्या करेंगे, कुकर का हम रबर और जो सीटी है ना उसे हमें निकाल देना है। एक बात का ध्यान रखिएगा कि सीटी और रबर आपको निकाल देना है। तो मैंने निकाल दिया ढक्कन से। अब ढक्कन को हम लगा देंगे और 15 मिनट के लिए हम इसे पकने देंगे। ये देखिए, और गैस का फ्लेम हम मीडियम रखेंगे। मीडियम से हल्का कम ही रखिएगा, मतलब तेज़ नहीं होना चाहिए। पंद्रह मिनट के बाद मैंने कुकर खोला। अब इसे हम चेक कर लेंगे कि dhokla हमारा पका है कि नहीं। तो किसी भी चाकू से या किसी भी चीज़ से आप ऐसे चेक कर लें। तो ये क्लीन आ रहा है, इस साइड भी डाल के देख लेते हैं। तो ये देखिए हल्का सा मुझे लगा कि हल्का सा अंदर थोड़ा कच्चा है इस साइड का। तो अब क्या करेंगे ना कि ढक्कन लगा के इसे हम दो तीन मिनट के लिए और छोड़ देंगे ताकि ये और अच्छे से पक जाए। तो ऐसे रख देंगे, ऊपर से ढक्कन हम रख देंगे और दो तीन मिनट के लिए छोड़ देंगे और उसके बाद हम इसे निकालेंगे तो ये आराम से पक जाएगा। दो तीन मिनट के बाद मैंने ओपन किया, अब ये एकदम अच्छे से पक गया है। अब इसे कुकर के अंदर से हम निकाल लेंगे। तो काफ़ी गर्म है तो थोड़ा सावधानी से निकालना है। तो इसे निकाल लेंगे और थोड़ा ठंडा होने देंगे। ठंडा होने के बाद में इसे हम बाहर निकालेंगे। फिर इधर तब तक हम जब ठंडा हो रहा है dhokla हमारा, तो इधर हम तड़के की तैयारी कर लेते हैं। तो यहाँ मैंने तेल डाला, राई डाला कड़ी पत्ता डाला, हरी मिर्च डालेंगे। तो तड़का में आपको इतना ही डालना है। हरी मिर्च मैंने दो मिर्च लिया था, उसे चार टुकड़े में काट लिया, लंबे कार में काटना है। कड़ी पत्ता ज़रूर डालिएगा। सबको डाल के थोड़ा सा भून लेंगे, इसके बाद एक कटोरी इसमें पानी डाल देंगे। उसके बाद इसमें हम दो चम्मच चीनी डाल देंगे छोटी चम्मच से, और चीनी के पकते तक इसे हम मिक्स कर लेंगे। ज़्यादा इसे हमें एकदम नहीं पकाना है, बस चीनी के घुलते तक इसे आप ऐसे चलाते रहिए। चीनी घुल जाए, बस गैस को तुरंत से बंद कर देना है। इधर हमारा dhokla भी ठंडा हो गया। अब चलिए इसे फटाफट से हम निकाल लेते हैं। तो एक प्लेट इसके ऊपर में रखेंगे और इसे हम ऐसे उल्टा कर देंगे। तो साइड से थोड़ा सा ऐसे चाकू से कर लीजिएगा, हालाँकि ये बिल्कुल भी नहीं चिपका है, लेकिन मैं आपको बता दे रही हूँ कि इस तरह से थोड़ा सा चाकू से किनारे से कर लीजिएगा। इसके बाद एक प्लेट ऊपर से रख के ऐसे उल्टा कर देंगे ना तो एकदम आराम से निकल जाएगा, क्योंकि नीचे हमने जो एल्युमिनियम फॉइल पेपर हमने लगाया है तो उससे ना एकदम आराम से निकल जाता है ये। तो चलिए इसे निकाल लेते हैं। और ये देखिए फ्रेंड्स, एकदम आराम से ये हमारा निकल गया। एल्युमिनियम फॉइल पेपर उसी में लगा हुआ है, ये देखिए ये इसी में लगा हुआ है। इससे क्या होता है कि dhokla बहुत अच्छे से निकल जाता है। अब ढोकले को हम क्या करेंगे कि इसे हमें कट कर लेना है। तो ये देखिए एकदम स्पंजी बना है, एकदम आप ऐसे छू के देखेंगे ना तो आपको खुद पता चल जाएगा। इसमें ना आपको हाथ से फेंटने की ज़रूरत पड़ेगी और ना ही आपको दही की ज़रूरत पड़ेगी। दो चम्मच नींबू के रस से आप मिक्सी के जार में अच्छे से इसे मतलब पीस के और बना सकते हैं एकदम झटपट तरीके से। तो मैं आपको पास से दिखा रही हूँ, ये देखिए कितने अच्छे से बनकर तैयार हुआ है ये। बस इसे कट करना है और जो हमने तड़का लगाया है उस तड़के को इसके ऊपर में डाल देना है और आप इसे फटाफट किसी भी चटनी के साथ सर्व कर सकते हैं। तो साइज आप अपने अनुसार काट लीजिएगा, जितना बड़ा आपको मतलब काटना होगा। तो मैं इतने बड़े बड़े साइज का कट लगा रही हूँ। तो चलिए इसे काट लेते हैं। ये देखिए चाकू कितने अच्छे से एकदम जा रहा है आराम से, नहीं तो कई बार होता है ना कि एकदम dhokla जो है कड़ा बन जाता है। तो आप इस तरह से बनाएंगे तो एकदम स्पंजी dhokla आपका बनकर तैयार हो जाएगा। बिगड़ने का इसमें कोई चांस ही नहीं है, एकदम आराम से कोई भी बना सकता है। अगर आप पहली बार कुकिंग कर रहे हैं तो आप भी आराम से बना सकते हैं। बस इस तरह से बनाइएगा तो एकदम अच्छे से बनकर तैयार हो जाएगा। तो ऐसे मैं कट लगा देती हूँ। इतने में आराम से तीन लोग तो आराम से नाश्ता कर सकते हैं। ये देखिए तो ऐसे कट लगा देंगे और इसके ऊपर हम जो तड़का मतलब बनाए हैं उस तड़के को इसके ऊपर लगा देना है।
तो ऐसे डाल देंगे ऊपर ऊपर से। तो पूरे तड़के को हमें ऊपर से डाल देना है ताकि जो dhokla है एकदम अच्छे से मतलब सोख ले। तो ये ना चटपटा सा एकदम dhokla आपको लगेगा खाने में, हल्का नमकीन, थोड़ा मीठा, थोड़ा खट्टापन, तो बहुत अच्छा टेस्ट आता है खाने में। आप इसे एकदम ऐसे भी खा सकते हैं बिना चटनी वगैरह के। तो पूरा डाल देंगे और आपको मैं पास से दिखा रही हूँ। तो ये देखिए फ्रेंड्स, हमारा ये जो dhokla है दो कटोरी बेसन का एकदम झटपट से बनकर तैयार हो गया, एकदम टाइम नहीं लगा, बहुत इजी है dhokla बनाना। अगर आप सोच रहे होंगे ना कि dhokla बनाना मतलब बहुत झंझट का काम है, तो एकदम झंझट का काम नहीं है, आप आराम से बना सकते हैं। ये देखिए कितना अच्छा दिख रहा है देखने में और खाने में, तो इसका टेस्ट आप भूल नहीं पाएंगे। एक बार आप खाएंगे तो एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा और मुझे ज़रूर बताइएगा कि आपका dhokla अच्छा बना कि नहीं और आपको खाने में कैसा लगा। तो आपको मैं पास से दिखा दे रही हूँ। ये देखिए फ्रेंड्स, एकदम स्पंजी बनकर तैयार हुआ है। तो I hope आपको ज़रूर पसंद आएगा और अगर आज की ये recipe पसंद आए फ्रेंड्स तो वीडियो को ज़रूर लाइक कर दीजिएगा और जो फ्रेंड्स चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ फ्रेंड्स सब्सक्राइब किए बिना बिल्कुल मत जाइएगा।